तो पालर यहार बात दिन से निकतीड है अब अब की तालीग पर नज़र रखने वाजे बातित होंगे कि जब शकील साम आधी के इलाचे के शायर आधी पबासी ने कहाता कि रात क्यूं नब्जे जहां रुक्सी गई थी ऐदोस्त रात क्यूं नब्जे जहां रुक्सी गई थी ऐदोस्त हाँ तेरी याद में मस्मुक थे हम याद आया यह परावशी यह भज़र का एक खुष्ण है लेकिन एक बात मैं आप से रसकरूं कि दिल के चजबात और इसासाथ का इसाग जहां आपके अंदर के खुष्ण का पता द पता है और इजहां खुष्ण इजहां और इजहां के खुष्ण की मौद्व की इन तबासुन के साथ माजी में जब कहीं मिली थी तो अज्रावल हक मजास का नाम आया था और फिर कुष्ण लोगों ने अफ्तर शिराणी को भी उसी जुर्दे में शामिल किया हमारे एद मे यह हुआ है पढ़ी कि वह पंजाब जिसने उठू की न सिर्फ विफासत की बरके उठू की अदरी दुनिया को अदरी तारीख को ऐसे से लोग दिये जिनका सिर् इंकाल दिया जाए तो तारीख न रहे सिर्फ एक्रवर बने के रख जया है और पिर तम तो दोड़ एख और एक नौजवान, मौपतों का हुनर, मौपतों की बाते, मौपतों की शोफियां, मौपतों की जिम्मेदारियां, लेकर अधरी दुनिया में इस तरह से तुलूब गुआ, कि लोगों को मजास की रादाने लगी, कि जिनके अशार सुवीरे माजें बजवान लग्यों, पर्चों पर लिखकर, तरकीयों की बीशे रखते, रोया रखते थे, मैंने सुना है, शकीर साथ इसकी तस्दिय की अताइब करेंगी, और अगर होते भी उम्मेद मौपत में तो कि अजाज मसी शांतों का, रूदु खिश्मात का, मसी शांतों की अगबूल नौजवान शाय, ऐसे नौजवान शाय, कि जो महबत को दोचा नहीं रहीं, हर बाद दोचा इलाती है, ये मौपतों का नया अस्तूर बना रही है अगर संजीत की के साथ इनकी शायरी को सुना तो बचलम रूते हुए लोग भी सही रास्ते पर आजाएंगे बढ़ना सही राप पर चलते में लोगों के भटब जाने का ने बहुत है सौचान भी दिखने प्रें तो क्या बात बनेगी तुम आए तो ये राप भी अब रात बनेगी जना दो असी शायरी आपके शायरी बिसमुल्लाइब अर्माद रही हुए बिसमुल्साब बड़ी शवक्त फर्माते हैं जिबी दिते हैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगे ताहिर अजिम साब का मुटार अजिम का प्रेसेवट्णी साब का और सुहेब दबाई साब का और खांग तुमारे जिम्हारी शुरत मुशारा जायर बपा किया और खांगा शाब से और सीनियर से मेठें वेसमुल्साब साब इजाबत से तो मुटार मासम पाईजाद साब टीजर के तो हमारे सीनियर से बैठें आकार दो जहां सकारे दो आनम तेसाब की सम्नाथ भी आप बहुतर हैं तो से आपने बहुत ज़्यादा सुनाने के दो में मुझे नी पताए किसकी बजाए कि अधरा इस नजम का पुमाने गारे हिरा की दीवारों को चूपकर यू महसूस हुआ है गारे हिरा की दीवारों को चूपकर यू महसूस हुआ है जैसे मैंने तेरे जिस्म को चू देखा हो गार इहरा की दीवारों को चू कर यू महसुस हुआ है जैसे मैंने तेरे जिस्म को चू देखा हो जैसे मुझ में एकरा एकरा की आवाजें गूज उठी हो जैसे मुझ में एकरा एकरा की आवाजें गूज उठी हो गारे हिरा की दीवारों को छूख कर आका इल्म की प्यास मुझी भी है और बड़ भी गई है पिछले दिनों तो हम भी उसको मनने लगे हैं हमें लगता है कि हमारे लिए हर दे ही मुद्स होता है और पिछले दिनों बड़े इखत्माम से मुसम पाक्सतान में के बाग कि आए गया है यहां पर लगे लगे लिए कि लिए अगर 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 मेरी बालदा जिन्दा होती है और मैं नमास पढ़ रहा हुता और मुझे बालती मुहमद तो मैं नियत तोड़ता हो कि अगर दा जी बालता है यह मकाम है उसे वाले से एक लिए जम है जो मैंने बालदा कि नाम भी थी पहली किताब इसाब था उसका बाब सब की अगरा पर लिए यह काम्याबिया इस्जत यह नाम तुम से है यह काम्याबिया इस्जत यह नाम तुम से है एए मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुम से है तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब मेरे वजूद का सारा निजाब तुम से है और जहां जहां है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ जहाँ जहाँ है मेरा इहतराम तुमसे है जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ जहाँ जहाँ है मेरा इहतराम तुमसे है ये काम्याविया इज्जत के नाम तुमसे है खुदा ने जो भी दिया है मकाम तुमसे है एक नजब है और नहीं किताब से इसको हमारे मुहबत आखरश है क्या मैं शायर हूँ तो अकसर लोग मुझसे पूचते हैं इस हसी इसरार के बारे मैं शायब हूँ तो अकसर लोग दोसे पुछते हैं इस हसी असलार के बारे में बताएं तो भला क्या है मुहबत आखरिश है क्या हसी में हसके कहता हूँ किसी प्यासे को अपने हिस्से का पानी पिलाना भी मुहबत है भभर में डूपते को साहिलों तक लेके जाना भी मुहबत है किसी के बासते नन्दी सी पुर्बानी मुहबत है कही हम राज सारे खोल सकते हो गड़ी कही हम राज सारे खोल सकते हो मगर फिर भी किसी की बेवसी को देख कर खामोश रहे जाना हुगाथ